तो दोस्तों Facebook Par Video Kaise Upload Karen, बहुत सारे हमारे क्रिएटर साथी ये जानना चाहेंगे कि Facebook पर वीडियो अपलोड करने का सही तरीका क्या है, Mobile से कैसे अपलोड किया जाता है, कंप्यूटर, लैपटॉप, पीसी से कैसे अपलोड किया जाता है। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको Mobile और पीसी दोनों के स्क्रीन पे ले जाकर वो सही तरीका आपको बताने वाला हूं कि वीडियो कैसे अपलोड किया जाता है, कैसे हमें डिस्क्रिप्शन है, टाइटल है, टैग है, थंबनेल है वो डालने चाहिए ताकि फेसबुक पर भी हमारा वीडियो है वो वायरल हो जाए। अगर आपको भी जानना है तो मेरे साथ वो आप बने रहे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विजेंद्र सिंह और आप देख रहे हैं technical nunia ji. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों बहुत सारे हमारे साथी हैं जिनका यूट्यूब पे अपना एक चैनल है, यूट्यूब के द्वारा वो पैसे कमाते हैं, लेकिन साथ साथ में वो ये भी सोच रहे हैं कि यार मैं फेसबुक के जरिए भी वीडियो अपलोड करके पैसे कमाऊं। तो ये काम हो सकता है क्योंकि यार वीडियो तो आप अपने यूट्यूब के लिए बना रहे हो, वही वीडियो आप फेसबुक पे अपलोड करके भी ज्यादा से ज्यादा अर्निंग है वो कर सकते हो। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको अपने Mobile के स्क्रीन पे ले जाके आपको दिखाऊंगा कि Mobile से वीडियो कैसे अपलोड किया जाता है। उसके बाद मैं आपको कंप्यूटर के स्क्रीन पर ले जाकर आपको दिखाऊंगा कि वहां से आप कैसे वीडियो अपलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों मैं यहाँ पे अपने Mobile की जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग है वो मैं यहाँ पे स्टार्ट कर लेता हूँ और साथ-साथ में आप यहाँ पे देख सकते हो हमारी Mobile की स्क्रीन है वो ऑन हो चुकी है। अब Mobile के द्वारा वीडियो आपको कैसे अपलोड करना है, तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको गूगल प्ले स्टोर पे जाना है। अगर आप आईफोन रखते हो तो आई वाले स्टोर के ऊपर आपको जाना है। तो यहाँ पे देखिए क्रिएटर स्टूडियो नाम के एक आपको ऐप है वो मिलेगी। आप गूगल प्ले पे लिख सकते हो फेसबुक क्रिएटर स्टूडियो। जैसे आप यहाँ पे लिखोगे तो इस तरह की ऐप आपके सामने आ जाएगी। मैंने इसको पहले से ही इंस्टॉल कर रखा है। इस ऐप को आपको यहाँ से ओपन है वो कर लेना है। जब आप पहली बार इस ऐप को ओपन करोगे तो दोस्तों सबसे पहले आपको इसमें अपनी फेसबुक आईडी से आपको लॉगिन करना पड़ेगा। यदि आपका Facebook page है तो फिर उसको आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। अब जैसे मान लीजिए आपने इसके अंदर लॉगिन कर लिया, लॉगिन करने के बाद देखिए इस तरह से इंटरफेस है आपको यहाँ पे दिखाई देगा। जो जो आपने काम यहाँ पे कर रखा है, जो पोस्ट डाल रखे हैं या पहले से कोई वीडियो अपलोड कर रखा है तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। अब वीडियो कैसे अपलोड करते हैं, वीडियो अपलोड करने के लिए फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे राइट साइड के अंदर आपको यहाँ पे देखिए पेंसिल का ऑप्शन है वो मिल जाएगा। इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे आपको कई ऑप्शन मिल जाएंगे। नीचे वीडियो है, फोटो है, लाइव है, टेक्स्ट है, ठीक है। तो आपको तो वीडियो अपलोड करना है, तो वीडियो अपलोड करने के लिए आपको वीडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे सबसे पहले आपको अलाउ के लिए बोलेगा, तो कुछ परमिशन है आपको यहाँ पे देनी है, तो वो परमिशन आप दे दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। मैं यहाँ पे इसको अलाउ है वो कर देता हूँ। इसके बाद आपकी फोन की गैलरी है वो ओपन हो जाएगी। फोन की गैलरी के अंदर जो भी वीडियो है आप अपलोड करना चाहते हो वो अपलोड कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे एक ये वीडियो है, मैं इसको यहाँ पे सिलेक्ट है वो कर लेता हूँ। तो चलिए मैंने यहाँ पे वीडियो वो सिलेक्ट कर लिया, ठीक है।
वीडियो मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया, नेक्स्ट पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपकी वीडियो है वो अपलोड होना शुरू हो जाएगी। लेकिन यहाँ पर देखिए काफी सारी चीजें यहाँ पे आ गई। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आपकी वीडियो का जो टाइटल है वो आपको यहाँ पे डालना है। क्या टाइटल आप रखना चाहते हो वो टाइटल आप डाल दीजिएगा। मैं एक बार के लिए यहाँ पे डेमो वो डाल रहा हूं, लेकिन ध्यान रखना आपकी वीडियो जिस टॉपिक पे है उसी के अनुसार आपको यहाँ पे टाइटल डालना है। नीचे डिस्क्रिप्शन है, डिस्क्रिप्शन के अंदर आपके वीडियो का टाइटल भी आपको डालना है और अपनी वीडियो के बारे में आपको बताना है। अब देखिए यहाँ पे डिस्क्रिप्शन डालने का एक सही तरीका आपको बताता हूं। देखिए डिस्क्रिप्शन आपको इस प्रकार से लिखनी है ताकि आपके वीडियो का टाइटल है उसके अंदर आ जाए, इसलिए यहाँ पे कीवर्ड बन जाता है। और अगर इस तरह से कीवर्ड आपके डिस्क्रिप्शन में होंगे तो वो वीडियो वायरल होने के ज्यादा चांसेस हैं वो रहेंगे, ठीक है। इसके बाद दोस्तों मान लीजिए आपने यहाँ पे डिस्क्रिप्शन है वो डाल दी, ठीक है। चलिए मैं यहाँ पे एक बार डेमो है यहाँ पे लिख देता हूं आपके लिए जल्दी से। डन पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है और इसके बाद आपका जो थंबनेल है वो आपको यहाँ पे अपलोड करना है। अब देखिए जो थंबनेल है दोस्तों वो दो तरीके से हैं। दो तरीका कैसे, एक तो आपने जो वीडियो अपलोड की है उसके थंबनेल आपको यहाँ पे दिखाई देंगे, या फिर आपने यहाँ पे मैनुअल कोई भी थंबनेल यहाँ पे क्रिएट किया है तो वो थंबनेल आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए ऐड का ऑप्शन आ रखा है, ठीक है। तो अपलोड इमेज पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है और जो भी थंबनेल आप लगाना चाहो तो वो आप यहाँ पे लगा सकते हो। तो चलिए मैं इसको वो सिलेक्ट है वो कर लेता हूँ। नेक्स्ट पे मैं क्लिक करता हूँ तो देखिए अपना जो थंबनेल है वो भी यहाँ पे लग चुका है इस तरह से, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद देखिए नीचे पब्लिश का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, आपको इसको पब्लिश है वो कर देना है। तो देखिए ये तो तरीका है मोबाइल से वीडियो अपलोड करने का, ठीक है। यानी एक ऐप आपको डाउनलोड करनी पड़ेगी क्रिएटर स्टूडियो की, उससे आप अपलोड कर सकते हो। चलिए अब मैं आपको अपने पीसी की स्क्रीन पर ले जाकर दिखाता हूं कि कंप्यूटर से हम कैसे फेसबुक पे वीडियो अपलोड करते हैं। तो इसके लिए स्क्रीन पे आपको लेकर चलता हूं।
तो फ्रेंड्स मैं आ गया हूं पीसी की स्क्रीन पर। यहां से हम फेसबुक पे वीडियो अपलोड करना सीखेंगे। इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपनी फेसबुक आईडी के अंदर लॉगिन हो जाना है, या फिर जिस पेज पे आप वीडियो अपलोड करना चाहते हैं उस पेज में आपको लॉगिन हो जाना है। जब आप लॉगिन हो गए तो इस तरह का इंटरफेस आपको यहाँ पे दिखाई देगा और यहाँ पर देखिए आपके सामने ऑप्शन होगा फोटो और वीडियो को। यहाँ से आपको वीडियो अपलोड नहीं करना है क्योंकि ये वीडियो अपलोड करने का सही तरीका नहीं है। तो सही तरीका क्या है, तो इसके लिए आपको गूगल पे जाके सर्च करना है फेसबुक क्रिएटर स्टूडियो। तो आपके सामने सबसे ऊपर देखिए फेसबुक क्रिएटर स्टूडियो की जो वेबसाइट का लिंक है वो आ जाएगा। इस लिंक पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से यहाँ पे फेसबुक क्रिएटर स्टूडियो का डैशबोर्ड है आपको यहाँ पे दिखाई देगा। अब यहाँ पे आपने जो भी वीडियो अपलोड कर रखे हैं, जो भी पोस्ट आपने डाल रखी है, वो सभी आपको यहाँ पे है वो दिखाई देगी। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर सबसे ऊपर आपको जितने भी आपने पेज बना रखे हैं वो सारे पेज आपको दिखाई देगी। अब जिस पेज के ऊपर आप वीडियो अपलोड करना चाहते हैं तो उसको आपको सिलेक्ट है वो कर लेना है और नीचे से आपको यहाँ पे व्यू पे क्लिक कर देना है, ठीक है। इसके अलावा दूसरा तरीका भी है, वो भी आगे मैं आपको बताऊंगा। अब देखिए यहाँ पे वीडियो अपलोड करने के लिए भी आपके पास दो ऑप्शन है। कौन कौन से हैं? एक तो देखिए लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पे देख क्रिएट न्यू का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक करना है। काफी सारे ऑप्शन है आपको यहाँ पे दिखाई देंगे।
अगर आपको सिंगल वीडियो अपलोड करना है तो अपलोड वीडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यदि आपको एक साथ दो या तीन वीडियो अपलोड करना है या मल्टीपल वीडियो अपलोड करने है तो इस पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। एक तरीका तो ये है। दूसरा तरीका यहाँ पे देखिए राइट साइड में आपको अपलोड वीडियो का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ से भी आप वीडियो अपलोड कर सकते हैं। जब आप इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए दो तीन ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। सिंगल वीडियो के लिए इसको आपको क्लिक करना है, मल्टीपल वीडियो के लिए आपको इसको क्लिक करना है। तो चलिए मैं यहाँ पे सिंगल वीडियो है वो अपलोड करता हूँ, इस पर मैं आपको क्लिक करके दिखाता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ से आपकी जो भी वीडियो है वो आप सेलेक्ट कर लीजिए। तो देखिए हमारी ये वीडियो है, इसको मैं यहाँ से सेलेक्ट करता हूँ, ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद एक बार फिर से यहाँ से आपके पेज के बारे में पूछा जाएगा, यानी ये जो वीडियो है आप किस पेज पे है वो अपलोड करना चाहते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे दो तीन पेज है वो बना रखे हैं, मैं ऊपर वाले पेज को है वो सिलेक्ट करता हूँ तो ये वीडियो इसी पेज पे जाके अपलोड हो जाएगी। इस पर मैंने यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद देखिए इसकी प्रोग्रेस है फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ से देखिए वीडियो है अपलोड होना हो शुरू हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपको अपने वीडियो का टाइटल डालना है, जो भी आपके वीडियो का टाइटल है वो डाल दीजिएगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे देखिए नीचे डिस्क्रिप्शन है, डिस्क्रिप्शन के अंदर आप अपने वीडियो के टाइटल के साथ साथ अपने वीडियो के बारे में जरूर लिखें और ऐसा कीवर्ड आपके डिस्क्रिप्शन में आना चाहिए जो कि आपने ऊपर वीडियो के टाइटल में डाला है, क्योंकि अगर आप सेम कीवर्ड डालोगे तो ये आपका जो वीडियो है वो रैंक करेगा, ठीक है। इसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे नीचे ऑप्शन आ रहा है थंबनेल का। अब यहाँ से आप अपने वीडियो का जो थंबनेल है वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। देखिए यहाँ पे आपको दो तीन ऑप्शन है वो आ रखे हैं। पहला है चॉइस सजेस्टेड, यानी जो आपने वीडियो अपलोड की है उसके अंदर ये ऑटोमेटिक थंबनेल है वो क्रिएट करके आपको दे देगा। दो तीन यहाँ पे आप देख सकते हो, आगे आप ड्रैग भी कर सकते हो, यहाँ से देखिए वो ड्रैग भी कर सकते हो, ठीक है। इसी तरह से अगर आप यह बाय डिफॉल्ट वाला ये थंबनेल अगर यूज करना चाहते हो तो ये यूज कर सकते हो। इसके अलावा यदि आपने मैनुअली खुद का थंबनेल अगर आपने बनाया है तो देखिए यहाँ पे अपलोड इमेज का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे अपलोड इमेज पे आपको क्लिक करना है, तो जो भी आपका थंबनेल है वो सिलेक्ट कर लीजिए। तो मान लीजिए हमारा ये थंबनेल है, मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ, ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद आप यहाँ पे देखोगे हमारा मैनुअली जो थंबनेल है यहाँ पे आके है वो सिलेक्ट हो गया या लोड हो गया, ठीक है। इसके बाद फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे नीचे एक आपको ऑप्शन दिखाई देगा शो मोर का, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से आप अपनी वीडियो की टैग है वो डाल सकते हो। सबसे पहले आपको यहाँ से ऑन करना है। ऑन करने के बाद यहाँ इस कॉलम के अंदर जो भी आप अपने वीडियो की टैग या कीवर्ड डालना चाहते हो वो आपको डालना है। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे डेमो लिख रहा हूँ। डेमो लिखने के बाद ये खुद है सजेस्ट कर देगा। तो जैसे मैंने यहाँ पे इसको सिलेक्ट है वो कर लिया। इसके बाद मैं एक और कर लेता हूँ यहाँ पे, ठीक है, ये सजेस्ट कर देगा। इसी तरह से जो जो आप यहाँ पे टैग या कीवर्ड डालना चाहते हो वो आप अपनी आवश्यकता के अनुसार है वो डाल सकते हो। इतना काम आपने कर लिया, एक स्टेप हमारी कंप्लीट होगी। अब थोड़ा सा आप यहाँ पे लेफ्ट साइड में देखिए फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन आ रहे हैं। पहले वाले ऑप्शन के अंदर आप यहाँ से वीडियो का टाइटल, डिस्क्रिप्शन, थंबनेल वगैरह वगैरह डाल सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे देखिए अगला जो ऑप्शन आ रहा है ऑप्टिमाइज का। ऑप्टिमाइज के अंदर यहाँ पे देखिए आप अपने वीडियो के अंदर कैप्शन है वो डाल सकते हो, ठीक है, अपने वीडियो को ऑप्टिमाइज है वो यहाँ से है वो आप कर सकते हो, ठीक है। चलिए इसके बाद यहाँ पे पब्लिश का ऑप्शन आ रहा है। पब्लिश के अंदर देखिए यहाँ पे आपको कई ऑप्शन है वो मिल जाते हैं। जैसे अगर आप इसी वक्त इसको पब्लिश करना चाहते हैं तो पब्लिश नाउ पे आप क्लिक कर सकते हैं। प्रीमियर में डालना चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं। शेड्यूल अगर आप इसको करना चाहते हो कि मान लीजिए आप अभी वीडियो अपलोड कर रहे हो, दो घंटे बाद में आपको ये पब्लिकली करनी है तो यहाँ से आप टाइमिंग है वो सिलेक्ट कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे आप उसको ड्राफ्ट में भी सेव है वो कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे देखिए नीचे आपको कई ऑप्शन है वो मिल जाते हैं। यहाँ से देखिए प्ले लिस्ट के बारे में बताया गया है। अगर आप इस वीडियो को प्ले लिस्ट के अंदर डालना चाहते हो तो इसको आपको ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद यहाँ पे देखिए जो भी आपने अपने Facebook page के ऊपर प्ले लिस्ट बना रखी है वो सारी दिखाई देंगी। अगर आपने पहले से कोई प्ले लिस्ट नहीं बना रखी है तो यहाँ पे देखिए नीचे क्रिएट न्यू प्ले लिस्ट का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से आप अपनी प्ले लिस्ट का नाम दे सकते हो, प्लेलिस्ट की डिस्क्रिप्शन आप डाल सकते हो, प्लेलिस्ट का थंबनेल है वो आप यहाँ से वो डाल सकते हो। फिलहाल मैं यहाँ पे कोई भी प्लेलिस्ट है वो क्रिएट नहीं कर रहा हूँ, अगर आप चाहो तो यहाँ पे कर सकते हो। मैं इसको कैंसिल करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से आप अपनी प्लेलिस्ट है वो बना लीजिएगा। और प्लेलिस्ट बनाना बहुत ही जरूरी है क्योंकि मान लीजिए कोई विजिटर आता है और एक ही टॉपिक पर आप एक सीरीज में लेके वीडियो चल रहे हो तो वो सभी वीडियो आपको देखेगा, तो इससे आपकी व्यू बढ़ेंगे और अर्निंग है वो भी आपकी यहाँ पे बढ़ जाएगी। अब देखिए यहाँ पे मान लीजिए आपने सारा काम ये कर लिया, कंप्लीट आपने यहाँ पे कर लिया, तो यहाँ पे देखिए लास्ट में आपको पब्लिश का ऑप्शन मिल जाएगा। फिलहाल ये पब्लिश का ऑप्शन एक्टिव नहीं हुआ है। एक्टिव इसलिए नहीं हुआ है क्योंकि हमारी जो वीडियो है फिलहाल अपलोड नहीं हुई। आप यहाँ पे देख सकते हो फिलहाल ये तीस परसेंट ही वीडियो अपलोड हुई है। जब ये अपलोड हो जाएगी तो आप यहाँ से इसको पब्लिश है वो कर सकते हो, शेड्यूल करना चाहते हो तो आप शेड्यूल है वो भी कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे एक चीज और आपको यहाँ पे बताना चाहूंगा। देखिए यहाँ पे एक नीचे ऑप्शन आ रहा है ट्रैकिंग ऑप्शनल है, ये आप चाहो तो लगा भी सकते हो। इसका क्या मतलब है, इसको आपको यहाँ से ऑन करना है। अब यहाँ पे देखिए आ रखा है कस्टम लेबल। कस्टम लेबल का मतलब ये होता है कि देखिए जब भी अपने वीडियो देखते हैं तो ऊपर आई बटन आता है, जैसे यूट्यूब में आता है उसी तरह से आई बटन आता है। तो आपको यहाँ पे अपनी कोई भी वीडियो की जो आईडी है वो आपको यहाँ पे डालनी पड़ेगी। अब वीडियो की आईडी आप कहाँ से निकालोगे, तो वीडियो की आईडी निकालने के लिए आपको दूसरी टैब के अंदर क्रिएटर स्टूडियो वो ओपन कर लेना है और यहाँ पे देखिए पब्लिश का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। पब्लिश का ऑप्शन मिलने के बाद यहाँ पर जो भी आपका वीडियो है, जैसे मान लीजिए ये वीडियो है और यहाँ पे देखिए एरो का ऑप्शन मिलेगा और यहाँ पे देखिए आपको कॉपी वीडियो आईडी, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। वापस पहले वाली टेब को ओपन कर लेना जहां से अपन वीडियो अपलोड कर रहे हैं और यहाँ पे लाके उसे पेस्ट कर देते हैं। अब ये हमारी वीडियो की आईडी होगी। अब जब भी कोई व्यूअर मान लीजिए ये वीडियो देखेगा तो यहाँ पर उसका आई बटन के अंदर इस वीडियो की आईडी दिखाई देगी या हमारा पुराना वाला वीडियो वो दिखाई देगा। तो ये जो सेटिंग आप कर सकते हैं, इससे आपके व्यू है वो बढ़ेंगे। तो फ्रेंड्स यही वो तरीका है Facebook पर वीडियो अपलोड करने का। अब वीडियो अपलोड करने के बाद आप उसको ट्रैक कैसे करेंगे कि कितने व्यू आए, किस तरह से आपको पता चलेगा, तो वापस आपको क्रिएटर स्टूडियो में आ जाना है और यहाँ पे देखिए पब्लिश का ऑप्शन आपको मिल जाता है, ठीक है, काफी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। ऑल पे आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हो। अब जैसे हमारे ये वीडियो है, ठीक है, तो देखिए यहाँ पे आपको ड्रैग करना है इस तरह से, यहाँ पर सब कुछ है ये आपको यहाँ पे दिखा देगा, ठीक है, यहाँ पे इसकी पूरी डिटेल है आपको यहाँ पे दिखाई देगी। तो इस तरह से हम फेसबुक पे अपना वीडियो अपलोड कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं वापस कैमरे की तरफ।
तो दोस्तों इस प्रकार से अपन फेसबुक पर मोबाइल और कंप्यूटर से दो तरीके से वीडियो अपलोड कर सकते हैं, शायद आप समझ गए होंगे। इसके अलावा Facebook Par Video upload करते समय आपको किसी प्रकार की कोई समस्या आ रही है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहां पर भी आप अपनी समस्या मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपकी हेल्प करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो यार वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, और चैनल पर पहली बार आए और अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन उसे भी दबा देना और नोटिफिकेशन उसे भी ऑन कर लेना, ताकि इसी प्रकार से नई नई वीडियो की जानकारी वो आपको मिलती रहे। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।